नमस्कार, TV9 Bharatvarsh के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं शिवेंद्र और इस वीडियो में आज हम बात करने जा रहे हैं भारतीय टीम के एक ऐसे खिलाड़ी की जिसकी किस्मत कुछ कुछ राहुल द्रविड़ जैसी है। पहले तो वो खिलाड़ी कौन है? वो खिलाड़ी है टीम इंडिया का ठाकुर यानी शार्दुल ठाकुर। अब आखिर क्यों मैं ये कह रहा हूं कि उनकी किस्मत राहुल द्रविड़ जैसी है, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा उस दौर में जब राहुल द्रविड़ भारतीय टीम के लिए क्रिकेट खेला करते थे। आपको याद होगा कि राहुल द्रविड़ के बारे में हमेशा ये कहा गया कि वो सौरव गांगुली और सचिन तेंदुलकर का जो ऑरा था उसमें उनकी जो काबिलियत थी या उनकी जो चर्चा होनी चाहिए थी वो उस तरह से नहीं हो पाई। जब भी अगर आप भारतीय टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में टेस्ट की जीत देखेंगे और उस दौर की, उस दौर में मिली जीत देखेंगे जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, तो आप पाएंगे कि राहुल द्रविड़ कई बड़ी जीत में शीट एंकर के रोल में थे। लेकिन बात चाहे आप मीडिया की कर लें, चाहे फैंस की कर लें, चाहे बाजार की कर लें, ज़्यादा जो चर्चा रही, ज़्यादा जो सुर्खियों में रहे, ज़्यादा जो लाइमलाइट में रहे वो सचिन तेंदुलकर रहे और सौरव गांगुली रहे। राहुल द्रविड़ के प्रदर्शन को लेकर उतनी चर्चा नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी। हालांकि ये हर कोई जानता था कि वो कमाल के बल्लेबाज थे, तकनीकी तौर पर भी और आ, रन, रन बनाने के लिहाज से भी। अब हम लोग आ जाते हैं जो वीडियो की शुरुआत में मैंने कहा कि टीम इंडिया के ठाकुर यानी शार्दुल ठाकुर की किस्मत राहुल द्रविड़ के जैसी क्यों है। वो इसलिए क्योंकि शायद ये कोई गौर नहीं कर रहा है कि पिछले दो ढाई महीने में शार्दुल ठाकुर ने किस तरह टेस्ट, T-20 और वनडे तीनों में शानदार प्रदर्शन किया है, तीनों में भारतीय टीम को जीत दिलाई है। और उनकी एक और बड़ी खासियत है कि वो जब विकेट ले रहे हैं तो जोड़े में विकेट ले रहे हैं, यानी एक ओवर में दो विकेट या जल्दी जल्दी विकेट लेना, जिससे कि विरोधी टीम के लिए बन चुके हैं वो बड़ी मुसीबत। लेकिन चर्चा उनकी नहीं है। चर्चा किसकी है? चर्चा विराट कोहली की होती है, चर्चा रोहित शर्मा की होती है, चर्चा ऋषभ पंत की भी होती है, लेकिन चर्चा शार्दुल ठाकुर की नहीं होती है। तो हमने ये सोचा कि इस वीडियो में हम आपको ये बताते हैं कुछ आंकड़े जिससे आप भी ये तय करें कि जो फैंस हैं, जो क्रिकेटर्स को स्टार बनाते हैं, क्या उन्हें अब शार्दुल ठाकुर के प्रदर्शन पर एक बारीक नज़र रखने की ज़रूरत है, क्या उसका वक्त आ गया है? तो शुरुआत करते हैं पिछला जो वनडे मैच था उससे। भारतीय टीम ने इंग्लैंड को टारगेट दिया था 318 रन का और 135 रन तक इंग्लैंड का एक भी विकेट नहीं गिरा था, और वो भी सिर्फ 15वें ओवर में इंग्लैंड की टीम 135 रन बना चुकी थी, यानी जीत की तरफ इंग्लैंड के कदम बहुत मजबूती से बढ़े थे। पहले prasidh krishna ने दो विकेटें ली और उसके बाद जैसा मैंने आपको कहा शार्दुल ठाकुर ने विकेट ली। अब देखिए मैंने जो डेटा निकाले हैं, शार्दुल ठाकुर ने 23वें ओवर में Jonny Bairstow को आउट किया पहले, यानी इंग्लैंड के स्थापित बल्लेबाज को, और फिर 25वें ओवर में उन्होंने एक के बाद एक दो विकेटें ली। इसी ओवर में उन्होंने Eoin Morgan को पवेलियन भेजा और उसके बाद Jos Buttler को भी पवेलियन भेजा, यानी तीन विकेट लिए जिसमें से दो विकेट उनके एक ही ओवर में आए। और इसके बाद इंग्लैंड की टीम से जीत दूर होती चली गई और भारत के खाते में आती गई और आखिरकार भारत ने छियासठ रन से वो मैच जीत लिया। अब इससे पहले चलते हैं, T-20 सीरीज में आ जाते हैं। T-20 सीरीज में भी जो मैच था पहला, उसमें भारतीय टीम हार गई थी, लेकिन उसके बाद जो उनका परफॉर्मेंस रहा, जो मैंने डेटा निकाला है आपको बताता हूं मैं। दूसरे मैच में उन्होंने चार ओवर में उनतीस रन देकर दो विकेट लिए, Eoin Morgan को आउट किया, Ben Stokes को आउट किया। उसके बाद चौथे में, चौथे T-20 मैच में उन्होंने फिर एक ही ओवर में दो विकेटें ली। वो दो विकेटें किसकी थी? उन्होंने england के सबसे खतरनाक बल्लेबाज Ben Stokes को आउट किया और फिर कप्तान Eoin Morgan को आउट किया एक ही ओवर में। फिर आ जाते हैं आखिरी मैच में, आखिरी यानी आखिरी T-20 मैच में जो फाइनल की तरह हो गया था। इस बार भी उन्होंने एक ही ओवर में दो खिलाड़ियों को आउट किया और इस बार उन्होंने दो, जिन दो खिलाड़ियों को आउट किया उसमें एक थे Jonny Bairstow और दूसरे थे Dawid Malan. इसके बाद शार्दुल ठाकुर ने एक और विकेट लिया क्रिस जॉर्डन का, लेकिन इसमें से जो दो विकेट थे वो एक ही ओवर में थे। तो अब अगर आप सुन रहे, आपको ये समझ में आ गया होगा कि आखिर हम क्यों ये कह रहे हैं कि शार्दुल ठाकुर जोड़े में विकेट लेते हैं। जब वो एक ओवर में एक विकेट लेते हैं तो उसी ओवर में एक विकेट और लेते हैं। अब चलते हैं हम उस अप्रत्याशित मौके की तरफ जो शार्दुल ठाकुर को ऑस्ट्रेलिया में मिला था। ब्रिस्बेन टेस्ट तक पहुंचते पहुंचते आधी से ज्यादा भारतीय टीम अनफिट हो चुकी थी। ऐसे में शार्दुल ठाकुर को खिलाया गया वो मैच, टेस्ट मैच, और वो टेस्ट मैच था ब्रिस्बेन में, जैसा मैंने आपको बताया। और ब्रिस्बेन है ऑस्ट्रेलिया का गढ़, वहां ऑस्ट्रेलिया तीन दशक से कोई मैच नहीं हारी थी। पहली पारी में शार्दुल ठाकुर ने तीन विकेट लिए। उसके बाद जब बल्लेबाजी का मौका आया तो वो क्रीज पर टिक कर उन्होंने बल्लेबाजी की, क्योंकि, क्योंकि तब तक दो सौ रन तक भी नहीं पहुंची थी भारतीय टीम और छह विकेट गिर चुके थे। लेकिन उन्होंने वॉशिंगटन सुंदर के साथ मिलकर शानदार साझेदारी की, अर्धशतक लगाया, करीब ढाई घंटे बल्लेबाजी की। उसके बाद दूसरी पारी में उन्होंने क्या किया, दूसरी पारी में अगर आपको याद हो बड़ी हेल्दी एक कंपटीशन चल रहा था मोहम्मद सिराज और शार्दुल ठाकुर में कि पांच विकेट कौन लेगा। शार्दुल ठाकुर को चार विकेट मिली, मोहम्मद सिराज को पांचवीं विकेट मिली, लेकिन पांचवीं विकेट जो मोहम्मद सिराज की थी उसमें जो कैच था वो शार्दुल ठाकुर ने ही पकड़ा था। और उसके बाद जिस तरह से वो मोहम्मद सिराज की खुशियों में जाकर शामिल हुए, वो जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी उसकी बहुत तारीफ हुई थी। तो एक ऐसा खिलाड़ी जो आ, जिस पर नज़र नहीं है, जो लाइमलाइट में नहीं है, मैन ऑफ द मैच नहीं बन पाता है, लेकिन मैच की जीत में उसका रहता है अहम योगदान। तो ज़रूरी है कि हम उस पर भी रखें नज़र और उसे भी दें उतना ही एप्रिसिएशन, उसे भी बनाएं उतना ही बड़ा स्टार जैसे हम बाकी खिलाड़ियों को मानते हैं। वरना शार्दुल ठाकुर, जैसा मैंने शुरुआत में कहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि वो भी उसी तरह से बदकिस्मत रह जाएं जैसे Rahul Dravid थे।